So hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सुपर टेस्टी और मज़ेदार सूजी के हलवे की रेसिपी। तो बहुत सारे लोगों की शिकायत रहती है कि हलवा हमारा ड्राई बन जाता है, तो आज मैं आपको वो सारे टिप्स बताऊंगी जिससे आपका हलवा बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो हलवा बनाने के लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे एक कप सूजी। मार्केट में दो तीन तरीके के सूजी मिलते हैं, हमें ये बारीक वाला यूज़ करना है हलवा के लिए। और थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, उसमें किशमिश है, थोड़े से काजू हैं, बादाम है और दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन लिया है। एक कप हमने यहाँ पे चीनी लिया है और उसी कप से हमने यहाँ पे एक कप घी लिया है। तो चलिए फटाफट से हम हलवा बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई लेंगे हम और उसमें मैं डालूंगी सबसे पहले घी। घी को हम यहाँ पे अच्छे से गर्म कर लेंगे और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूंगी सूजी। और ये देखिए इसमें इतने अच्छे से बबल्स आ रहे हैं, इतना गर्म हमारा घी होना चाहिए। और हम इसे लो फ्लेम पे इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसमें सूजी को पका लेंगे। जब तक सूजी का कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ वो सीक्रेट टिप जिससे हलवाई बिल्कुल मज़ेदार हलवा बना लेते हैं। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी बेसन। बेसन से बहुत अच्छा कलर और टेक्सचर आता है। हलवाई बिल्कुल इसी तरीके से sooji ka halwa बनाते हैं। तो हम बेसन को भी सूजी के साथ थोड़ा सा भून लेंगे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। अगर हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे तो सूजी जल जाएगी, तो इसलिए हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे। और जब तक यहाँ पे सूजी भुन रही है तब तक हम इसके लिए पानी गर्म कर लेंगे। तो और हम कर लेंगे पानी को अच्छे से गर्म और इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ा सा केसर। इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है, साथ ही में टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे केसर यूज़ कर लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और पानी यहाँ पे गर्म हो चुका है, हमने अभी इसमें केसर डाला, इसलिए हम इसे एक से दो मिनट तक और बॉईल कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सूजी भी अच्छे से भुन गया है, पर एक से दो मिनट के लिए मैं इसे और यहाँ पे पका लूँगी। तो इस तरीके से हम इसे चला लेंगे। और यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे पानी। तो जो पानी हमने गर्म किया था वो पानी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक बार में हम पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा करके डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके। और ये देखिए इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें डाल दूंगी ड्राई फ्रूट्स जो हमने लिए थे। आप अपने मनपसंद के भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। तो हम इसे भी पका लेंगे। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी चीनी। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी चीनी। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा चीनी का यूज़ और कर सकते हैं। और ये देखिए हम इस तरीके से इसे पका लेंगे। और मुझे यहाँ पे पानी की ज़रूरत थोड़ी और लग रही है तो मैं यहाँ पे थोड़ा पानी और डाल लूँगी और एक मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे।
और यहाँ पे दो मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं हलवा बिल्कुल रेडी है। आप इसका कलर टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम फटाफट से इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। सुपर टेस्टी sooji ka halwa बनके बिल्कुल रेडी है। आपने देखा इसे बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और साथ ही खाने में इसका टेस्ट तो सबको काफ़ी पसंद आता है। अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो सब आपसे बार बार बनवाएंगे। तो आप एक बार इस रेसिपी को इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी।